सिम्रा थाना शेत्र में रेलवे ट्रेक पर मिली लाश मामले में मिर्तक की पतनी नजराना निवासी मदर गंज सिम्रा ने स्पी को आवेदन दिया है जिसमें उन्होंने कहा है कि 2 जून 2022 को मेरे पती को शाम 7.45 बजे एक आग्यात नंबर से फोन आया था मेरे पती उस कॉल के बाद बाहर निकल गए बाद में उनकी सरकटी लाश रेलवे ट्रेक पर मिली जिसमें लोगों के द्वारा सिमांचल एक्सप्रेस द्वारा कट जाने की बाद बताई गई उन्होंने कहा कि मेरे पती को बुला कर पहले उसकी हत्या कर दी गई उसके बाद उसकी लाश रेलवेड ट्रेक पर रख दी गई जिससे ट्रेन आने से उसका शरीर कट गया और मेरे ससूर ने ठाना को सुचना दिये बगएर जल्दी से मिट्टी का कारिक्रम कर दिया मिर्तकी पत्मी ने उक्ताग्याद मुबाइल नंबर का कॉल रिकॉर्ड निकाल कर उस पर परात्मी की दर्ज करने की मांग की है तो तुम खना बना कर रखो हम तूरत आ रहे हैं उसके बाद दस सड़े दस बजे उसका लास वहां से बुरकाया फोन के दोरा जांच किया जाए कि यू कॉल जिसने किया वही ऐसा अमरे पती को सब मार करके ले जाके लेन का पट्री पर रग दिया बोला कि सिमान चल तरन में क कि इसका नंबर को मारे ठीशच का जाए कि मतलब जिसका नंबर होगा उसी से पता चलेगा ही वही हमारी पती को मार कर के लंग केपड़ी पर ला कर रख दिया मारा पती कट गया दस तषममें किwałकि कि जाए जाए पाता चला वहां से ला से लास आग तो बोला कि मतलब कोई लापरवाही कर दिया सर मतलब की लिया आवेदन लिया कि एक रोज दो रोज में नंबर जो दिये तो ठीक है जांच हो का आएगा मतलब एक सन नहीं ले रहा जल्दी से हम यह चाहते हैं कि उस नंबर पर जो कॉल करके बुलाया है जो मार कर रखा है उसको सर उसका जांच किया जाए कि सही है कि गलत है अपने से मारा गया कि वो उसको कोई मार कर लाकर रखा हम तो सर हम यह जानते हैं कि उसको मार करके लेन की पट्री पर रख दिया गया वो अपन हाथ ते आपने से नहीं किया हम आपे दन देने को सब्सक्राइब के परास आएं